सूरत में अर्विंद केजडिवाल के शो में ये पत्थर बाजी हुई है रोडशो कर रहे थे अर्विंद केजडिवाल वहाँ पर पत्थर बाजी की खबर है पत्थर ठेके गए हैं सूरत में ये रोडशो हो रहा था और इस रोडशो के दौरान पत्थराव की इस वक्त ये बड़ी खबर मिल रही है तो अर्विंद केजरिवाल सूरत में उनका रोडशो और इस रोडशो के दौरान पत्राव हुआ है ये इन्फरमेशन इस वक्त हम आप तक पहुचा रहे हैं बहुत जादा डिटेल्स इस वक्त इस बड़ी खबर को लेकर नहीं है कि किसने पत्राव किया है कितने लोग थे या किसी को छोट भी आई है तो बहुत ही शुरुआती दौर में इस वक्त ये खबर है लेकिन इस वक्त जो इन्फरमेशन हमारे पास है वो हम आपको बता रहे हैं सूरत में रोडशो और अर्विंद केजरिवाल का ये रोडशो और इसी दौरान ये पत्थर बाजी हुई है और देखे तस्वीरे रोडशो की इस वक्त आपके स्क्रीन पर है अर्विंद केजरिवाल आपको दिखाई दे रहे हैं लोगों के साथ इंटरेक्ट करते हुए लेकिन ये रोडशो जो सूरत में अर्विंद केजरिवाल जिसमें शामिल हुए उस नहीं है लेकिन इसी रोडशो के दौरान पत्थराव हुआ है पत्थर बाजी हुई है ये हम आपको इन्फरमेशन यहां पर दे रहे हैं तो गुजरात इलेक्शन जहां वोटिंग की जो डेट है वो लगातार जैसे जैसे करीब आती जा रही है लगातार जो बयान बाजी ह है वो भी तल्क हुई है तीखी हुई है और प्लिटिकल पार्टीज एक दूसरे पर वार पलट वार कर रही है और खबर के लिया से इस वग जो तस्वीर आप अपने स्क्रीन पर देख रहे हैं यह स्पष्ट करते हुए अर्विंद केजरिवाल का रोडशो क्राउड की तर की रहे हैं और इसी रोडशो के दौरान यह कहा जा रहा है कि पथराव हुआ है किसने पथराव किया क्यों पथराव यह हुआ है कितने लोग इसमें शामिल रहे हैं इसे लेकर अपसे थोड़ी देर बाद मेरे स्योगी और डिटेल्स आप तक पहुंचाएंगे